हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएंगे बथुए और आलू की बहुत ज़्यादा टेस्टी कचौड़ी। ये खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए देखिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम बथुआ ले लिया और बथुए को हमने अच्छे से साफ़ कर कर धो लिया था और फिर हमने उसको बॉईल कर लिया है। तो बॉईल करने के बाद हमें उसका इस तरीके से पेस्ट बना लेना है। तो पेस्ट को हम हल्का दरदरा रखेंगे। यहाँ पर हमने दो कप गेहूं का आटा ले लिया है। स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे, आधा चम्मच अजवाइन ले लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटे में। यहाँ पर हम इसमें ऑयल डालेंगे, तीन से चार चम्मच ऑयल डाल लिया है हमने। अब इसको आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऑयल को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर जो हमने बथुए का पेस्ट बनाया था उसको डाल देंगे आटे में। तो हम हाथों की सहायता से इसका आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है और ये आटा हमें एकदम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करना है। यहाँ पर हमने आलू ले लिए हैं, ये बॉयल आलू हैं। तो चार मीडियम साइज़ के आलू को हमने ग्रेट कर लिया है। सूखे मसाले डाल लेंगे इसमें। एक चम्मच धनिया पाउडर ले लिया है हमने, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लिया है, स्वाद अनुसार नमक ले लिया है। यहाँ पर हमने गरम मसाला ले लिया है आधा चम्मच, एक चौथाई चम्मच हींग ले ली है हमने, एक चम्मच चाट मसाला ले लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधा चम्मच भुने जीरे का पाउडर ले लिया है। यहाँ पर हमने तीन हरी मिर्च ले ली है और एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन से चार लहसुन की कलियाँ ली हैं और इसको हमने पेस्ट बना लिया है इस तरीके से। देखिए दरदरा। तो आप चाहें तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, इससे कचौड़ी में फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पर हमने हरे प्याज ले लिए हैं दो और एक मीडियम साइज़ का प्याज ले लिया है, सबको बारीक कट कर कर ले लिया है। हरा धनिया ले लिया है बारीक काट कर। अब इसको हम तो इन सब चीज़ों को हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है सभी चीज़ों को। तो चलिए कचौड़ी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर हमने एक लोई ले ली है आटे की, उसको बेल लेंगे। तो देखिए पहले हम इसको आलू की स्टफिंग भरने के लिए हल्का सा बेल लेंगे, ऑयल लगा लेंगे बीच में। अब इसमें हम आलू की स्टफिंग भर लेंगे। आलू की स्टफिंग को रख लेंगे बीच में इस तरीके से, अंगूठे से अंदर की साइड दबाते हुए इसके किनारों को ऊपर की तरफ उठाते हुए इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। इस तरीके से देखिए बंद कर लेंगे इसको। जो एक्स्ट्रा है उसको हम निकाल देंगे। अब इस पे हम ऑयल लगाकर इसको बेल लेंगे। तो ये देखिए हम अच्छे से ऑयल लगाकर बेल लेंगे इसको।
पहले हम हाथ से इस तरीके से देखिए इसको बढ़ा लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने इसको इस तरीके से हाथ से ही बनाकर तैयार कर लिया है। आप चाहें तो इसको बेल भी सकते हैं। तो ये देखिए हमने इसको बना लिया है कचौड़ी को। इसी तरीके से सारी कचौड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हम इसको एक बेल कर भी दिखा रहे हैं। इसमें हमने आलू की स्टफिंग भर ली है। तो हल्के हाथों से इसको देखिए इस तरीके से बेल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, ये भी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो चलिए फ्राई कर लेंगे इनको। यहाँ पर हमने कढ़ाई में ऑयल ले लिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें कचौड़ी को डाल देंगे और गैस को मीडियम कर देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हिलाते हुए कचौड़ी को हम फ्राई कर लेंगे गोल्डन कलर आने तक। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने इसको पलट दिया है। कचौड़ी जो है एक साइड से अच्छे से सिक गई है। तो इसको निकाल कर हम एक प्लेट में रख लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, फ्राई हो गई अच्छे से। तो यहाँ पर हम दूसरी कचौड़ी को भी फ्राई कर लेंगे। सेम तरीके से ही फ्राई करेंगे। इस तरीके से देखिए हिलाते रहेंगे इसको, पलट देंगे इसको। तो देखिए फ्रेंड, ये कचौड़ी भी अच्छे से फ्राई हो गई है। इसको निकाल कर हमने प्लेट में रख लिया है और फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड, यहाँ पर ये कचौड़ी भी फ्राई हो गई है। इसको भी निकाल कर प्लेट में रख लेंगे। तो यहाँ पर हमने कचौड़ियों को फ्राई कर लिया है और देखिए फ्रेंड, कितनी टेस्टी लग रही है कचौड़ियाँ। इसका स्वाद भी बहुत लाजवाब होता है। तो इस तरीके से आप भी ये बथुए की कचौड़ी बनाइए और खाइए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।